जेडीएस ने एक तरफ बीजेपी के साथ गठबंधन किया और गठबंधन होते ही जेडीएस के 100 नेताओं ने इस्तीफा दे दिया। बीजेपी आज राजनीतिक तौर पर कितनी अछूत पार्टी हो गई है, कोई बीजेपी को छूने के लिए तैयार नहीं है। सबको अब इस बात का डर लगता है कि बीजेपी एक सांप्रदायिक पार्टी के रूप में अपनी पहचान बना चुकी है और बीजेपी के साथ में अगर हम गए तो हमारी पहचान, हमारा नाम वो भी खत्म हो जाएगा। यह तस्वीर आप देख रहे हैं, एक हफ्ते पहले की यह तस्वीर है जब 22 तारीख को कुमार स्वामी, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री कुमार स्वामी ने जो है वो मुलाकात की अमित शाह के साथ में, और अमित शाह के साथ मुलाकात के साथ साथ उन्होंने यहां पर जो है वो जेपी नड्डा से मुलाकात की। दोनों नेताओं को शाल उड़ाए, माला पहनाई और ऐलान कर दिया कि हम बीजेपी के अंदर शामिल हो रहे हैं। एक हफ्ते पहले जो है ये 22 तारीख की खबर है जी न्यूज की, अमित शाह से मिले कुमार स्वामी, एनडीए गठबंधन में शामिल हुई जेडीएस, नड्डा ने किया ऐलान, नड्डा ने ऐलान कर दिया। और एक वीडियो मैं आपको और दिखाऊंगा, यह नरेंद्र मोदी की वीडियो है। यहां नरेंद्र मोदी कहते हैं कि एक पार्टी है जिसका नाम जेडीएस है, वो जेडीएस पार्टी केवल अपने परिवार के बारे में सोचती रहती है। और ये पुराना बयान नहीं, उन्नीस सौ सत्तावन का बयान नहीं है, ये बयान अभी कर्नाटक चुनाव के अंदर का है। मतलब आप जो है मई में जब चुनाव हो रहे थे तब आप इसी जेडीएस पार्टी को परिवार पार्टी बता रहे थे कि ये परिवारवादी पार्टी है, वंशवादी पार्टी है, हैं? परिवारवाद इसमें चलता है, वंशवाद इसमें चलता है। और इसी पार्टी को आपने गले लगा लिया। क्यों? क्योंकि कर्नाटक से सटे हुए तमिलनाडु के अंदर, तमिलनाडु के अंदर एआईएडीएमके ने गठबंधन तोड़ दिया था। यह खबर जो है वो बीजेपी के नेताओं को लग चुकी थी। उसके बाद में बीजेपी ने पींगे बढ़ानी शुरू कर दी अपनी जेडीएस के साथ में, और जेडीएस के साथ में गठबंधन के लिए पार्टी तैयार हो गई। भूल गई इस बात को, क्या हमने किसके ऊपर क्या थूका था, इस बात को भूल गए। नरेंद्र मोदी क्या बोल रहे थे, आगे दिखाऊंगा मैं वीडियो आपको। ये इसमें नरेंद्र मोदी परिवारवाद वंशवाद का आरोप जो है वो जेडीएस की पार्टी के ऊपर लगा रहे हैं, क्योंकि देवगौड़ा, एचडी देवगौड़ा, एचडी देवगौड़ा की पार्टी है, कुमार स्वामी एचडी देवगौड़ा के बेटे हैं। कांग्रेस ने कुमार स्वामी को अपनी पिछली सरकार के अंदर मुख्यमंत्री बनाया, उस सरकार को तोड़ करके इन्होंने अपनी सरकार बना ली और अब इसी के साथ में गठबंधन कर रहे हैं। जिस कुमार स्वामी को मुख्यमंत्री पद से हटाया, किसने हटाया? बीजेपी ने कुमार स्वामी को मुख्यमंत्री पद से हटाया, और आज मुख्यमंत्री पद से हटाने वाले ही उनको आज गठबंधन के अंदर शामिल कर रहे हैं। लेकिन यह बात जेडीएस के नेताओं को ठीक नहीं लगी और जेडीएस के 100 से अधिक नेताओं ने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफों की झड़ी लग गई है।
बीजेपी से हाथ मिलाना जेडीएस को पड़ रहा है भारी, सौ से अधिक नेताओं ने इस्तीफा दे दिया है। जागरण की खबर देख लीजिए, तब तो यकीन करेंगे अंधभक्त। दैनिक जागरण की भी खबर है, कर्नाटक में बीजेपी से हाथ मिलाते ही जेडीएस में लगी इस्तीफों की झड़ी, पार्टी उपाध्यक्ष समेत सौ कई नेताओं ने इस्तीफा दिया। तो आगे मैं आपको दिखाता हूँ किस किस नेता ने जो इस्तीफा दिया है। और उसके बाद में जो बयान निकल करके सामने आया कुमार स्वामी का, वो भी सुनिएगा। और उसके साथ साथ जो बयान निकल करके सामने आया है, ये आपका जो है वो एच डी देवगौड़ा का, वो भी मैं आपको सुनाऊँगा। लेकिन उससे पहले आप नरेंद्र मोदी साहब को सुनिए। नरेंद्र मोदी साहब को सुनिए और नरेंद्र मोदी साहब क्या कह रहे हैं। सुनिए जरा, ये परिवारवाद बता रहे हैं और इसी परिवारवाद को अपनी पार्टी में ले लेते हैं। सुनिए।
दूसरी तरफ कर्नाटका में एक पार्टी जेडीएस भी है। ये पार्टी भी पूरी तरह से एक परिवार की प्राइवेट लिमिटेड पार्टी है। इस पार्टी के बड़े चेहरे अपनी सारी ताकत अपने परिवार को बसाने में ही खर्च कर रहे हैं। पार्टी से जुड़ी ज्यादातर हेडलाइन यही होती है कि परिवार के किस सदस्य का पलड़ा भारी है। इस बात की चर्चा नहीं होती कि उनके पास लोगों के लिए क्या एजेंडा है। दूसरी तरफ।
अब मोदी के पास में क्या एजेंडा है लोगों के लिए? पूछा जाना चाहिए। आपके पास में क्या एजेंडा है? आप तो बहुत ताकतवर प्रधानमंत्री हैं, आपका तो पूरी दुनिया में डंका बजता है, पूरी दुनिया में सबसे बड़ी पार्टी अपने आप में दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी, उसके कार्यकर्ता, आरएसएस, बजरंग दल, हिंदू परिषद, सब तो आपके पास में है ना। फिर ये परिवारवादी पार्टियों को लेने की आवश्यकता क्यों पड़ गई? क्यों इन परिवारवादी नेताओं को आप अपनी तरफ़ ले रहे हैं? क्या ऐसा आन पड़ा है? और दूसरी बात मैं आपको और बता दूँ, 28 सीटें कर्नाटक के अंदर, विधानसभा चुनाव खत्म हो चुका है, कांग्रेस की एक तरफा बहुत ऐतिहासिक प्रचंड बहुमत के साथ जीत हुई है, तो कोई चांस नहीं है अब कर्नाटक में जो है कांग्रेस की सरकार को गिरा पाए। पिछली बार कांग्रेस की सरकार गिरा दी थी, यही कुमार स्वामी मुख्यमंत्री थे, इन्हीं को हटा दिया था। अब की बार कोई चांस नहीं है। तो मतलब ये जो गठबंधन किया गया है, ये गठबंधन 2024 में मोदी जी ने अपने लिए किया है। और इसमें आपको यह भी ध्यान रखना चाहिए कि 28 सीटें हैं लोकसभा की कर्नाटक के अंदर, और 2019 में 28 में से 25 सीटें जो हैं वो अकेले बीजेपी ने जीती थी। तो मतलब साहब आपको तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। भाई जब 28 में से 25 सीट आप अपने आप जीत ही रहे हो तो ज़रूरत क्या पड़ गई है? और अब भी जो खबर है वो यही है कि कुमार स्वामी की पार्टी को, जेडीएस को बीजेपी दो या तीन सीटें देने के लिए जो है वो तैयार है, बाकी के लिए नहीं। अब कुमार स्वामी को भी सोचना चाहिए, भाई जो आपको मुख्यमंत्री से हटा करके सड़क पर ले आए, आप मुख्यमंत्री बनाए थे कांग्रेस ने, आप सड़क पर ला दिए बीजेपी ने, बीजेपी ने अपनी तोड़ करके सरकार वहाँ पर बना ली और आप उन्हीं के साथ जाकर के बैठ गए। और किसके लिए? केवल दो सीटों के लिए। ताकत से लड़े, मजबूती से लड़े तो दो सीटें तो वैसे भी आ जाएँगी। और दूसरी बात, दूसरी एक और बात, दूसरी एक और बात यह कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि वो पहला ओबीसी का सीएम है। ये ओबीसी के पहले सीएम नहीं है, ये ओबीसी के पहले सीएम कुमार स्वामी के पिता एचडी देवगौड़ा थे। एचडी देवगौड़ा के बेटे को आपने मुख्यमंत्री की कुर्सी खींच करके सड़क पर ला करके छोड़ा, ओबीसी सीएम पीएम के पिता के सीएम बेटे को, और आप जो है वो आज उन्हीं के साथ भी हाथ मिला रहे हैं, उन्हीं को गले लगा रहे हैं। तो राजनीति किस तरह की है आपको देखना चाहिए। और इसी वजह से जो है, क्योंकि एक भी चीज तालमेल नहीं खाती है बीजेपी और जेडीएस की, एक भी चीज ऐसी नहीं जिसमें सुरताल कहीं पर मिलता हुआ दिखाई दे। कहीं पर कोई ये कह सके कि हाँ भाई चलो ठीक है, अच्छी बात है, बीजेपी और जेडीएस का गठबंधन होना चाहिए। कहीं पर कोई जो है वो आज के समय पर जेडीएस, जनता दल सेकुलर नाम है इसका, जो जेडीएस की जो पूरी फुल फॉर्म है वो यही है, जनता दल सेकुलर। अब बीजेपी सेकुलर पार्टी है क्या, आप बताइए। बीजेपी जो है वो किस तरह की पार्टी है बताइए जरा। इसीलिए जेडीएस के नेता जो है वो कह रहे हैं कि बीजेपी एक घोर जो है सांप्रदायिक पार्टी है, मुसलमानों के प्रति जो सोच है बीजेपी की वो पूरे देश को पता चल गई है, और ऐसे में हम बीजेपी के साथ नहीं रह सकते हैं। और इसीलिए बीजेपी के 100 से अधिक नेताओं ने इस्तीफा दे दिया है। चीजें बिल्कुल साफ दिखाई दे रही हैं कि बीजेपी ने जो गड्ढा खोदा था उस गड्ढे के अंदर आज कोई और नहीं बल्कि बीजेपी गिरी हुई दिखाई दे रही है। बीजेपी यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी परिवारवाद की परिवारवाद की बात कर करके जो आरोप जो है वो लगाते रहे, वो आज उसी के साथ में जाकर के गले बैठ रहे हैं, उसी के साथ में जाकर के मिल रहे हैं, उसी के साथ में जो है गले मिल रहे हैं।
दूसरी बात मैं आपको दिखाता हूं थोड़ा डिटेल में कि क्या कुछ कहा है। जेडीएस के सिंबल पर विधानसभा चुनाव लड़ने वाले खादर ने कहा कि भाजपा और आरएसएस पूरे देश में मुस्लिम समुदाय को निशाना बना रही है, नफरत की राजनीति कर रही है, वो मुस्लिम समुदाय को परेशान कर रही है। भाजपा नेता खुले तौर पर कहते हैं कि वो नहीं चाहते कि मुस्लिम उन्हें वोट दे। ऐसे में हम सभी इस बात से दुखी हैं कि जेडीएस कर्नाटक में बीजेपी के साथ गठबंधन में है। मुस्लिम नेताओं ने कहा कि उनके मन में जेडीएस नेता एचडी कुमारस्वामी और पूर्व प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री एचडी देवगौड़ा के लिए सम्मान है, लेकिन भाजपा के लिए नहीं है। इस्तीफा देने वाले जेडीएस अल्पसंख्यक नेताओं ने जेडीएस अध्यक्ष सीएम इब्राहिम से भी कहा कि वो तुरंत इस्तीफा दे दें। ये जो है वो अल्पसंख्यक नेताओं ने वहां पर कहा है। पार्टी के प्रवक्ता और राज्य उपाध्यक्ष ने भी इस्तीफा दे दिया है। जेडीएस के वरिष्ठ नेता और प्रदेश उपाध्यक्ष सैयद सफीउल्लाह साहब ने इस्तीफा पार्टी से दे दिया है। जेडीएस की प्रवक्ता रही यूटी फरजाना अस, अशरफ ने भी पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। फरजाना ने जेडीएस मीडिया सेल के प्रमुख श्रीकांत गौड़ा को लिखे पत्र में कहा कि वे वैचारिक मतभेद के कारण पार्टी प्रवक्ता से पद से इस्तीफा दे रही है। मतलब कि नेता खुले तौर पर कह रहे हैं कि बीजेपी एक घोर सांप्रदायिक पार्टी है, मुसलमानों को निशाना बनाती है, देश भर में मुसलमानों को जो है वो टारगेट पर रखती है, और ऐसे में ऐसी पार्टी के साथ में हम गठबंधन नहीं कर सकते हैं। ये बात किसने कही है? ये बात उस पार्टी ने कही है जिसने बीजेपी ने बीजेपी के साथ जाकर के हाथ मिला लिया है। और उसको क्या कहते थे मोदी, वो आपको बता चुका हूं। अब इसके बाद आगे देखिए, जब कुमार स्वामी एच डी देवगौड़ा से पूछा गया तो एच डी देवगौड़ा क्या कहते हैं? कर्नाटक में बीजेपी के साथ गठबंधन से जेडीएस नेता नाराज, पूर्व पीएम देवगौड़ा बोले सभी की राय लेने के बाद लिया है फैसला, सत्ता का भूखा नहीं। अब सत्ता का भूखा है या नहीं है वो आपके सामने है। देवगौड़ा ने क्या सबकी राय ली है या नहीं ली है ये आपके सामने है। अगर देवगौड़ा साहब ने राय ली होती तो सौ से अधिक नेता क्यों इस्तीफा देते, क्यों आपके उपाध्यक्ष इस्तीफा देते, क्यों आपके प्रवक्ता इस्तीफा देते? आप बताइए, सबकी राय कहां पर दिखाई दे रही है? कुमार स्वामी से जब यह सवाल पूछा गया तो कुमार स्वामी कहते हैं नुकसान का कोई सवाल ही नहीं, कोई इस्तीफा नहीं दे रहा है, कुछ कार्यकर्ता इस्तीफा दे सकते हैं। बीजेपी के साथ में गठबंधन के बाद मुस्लिम नेता के जेडीएस छोड़ने के सवाल पर जेडीएस नेता एचडी कुमार स्वामी ने बेंगलुरु के अंदर कहा, उन्होंने कहा कि कोई नुकसान ही नहीं है हमको, कोई इस्तीफा दे ही नहीं रहा है, कुछ कार्यकर्ता इस्तीफा दे रहे हैं और बाकी नहीं। उपाध्यक्ष में कार्यकर्ता में आते हैं कि मालूम नहीं, आपके पार्टी प्रवक्ता आपके कार्यकर्ताओं में आते हैं मालूम नहीं। तो ये चीजें हैं। और उसके उसके बाद में कुछ और देखिए, इसके साथ में एक बड़ी चीज और क्या हुई है, एक बड़ी चीज इसके साथ यह हुई है कि कर्नाटक में बीजेपी और जेडीएस ने जब गठबंधन किया तो उसके बाद में केरल की जो यूनिट है जेडीएस की, उसने तो पूरी यूनिट ने ही साफ तौर पर मना कर दिया कि हम बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे। पूरी यूनिट ने, जो एक राज्य की इकाई होती है जिसमें राज्य का अध्यक्ष होता है, राज्य के और उपाध्यक्ष होते हैं और नेता होते हैं, पूरी यूनिट ने कह दिया कि हम बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे। और कर्नाटक और केरल में कोई 500 किलोमीटर का अंतर नहीं है, दोनों राज्य सटे हुए राज्य हैं। जेडीएस बीजेपी के समझौते के बाद कर्नाटक केरल में असंतोष फिर उठने सिर उठाने लगा। तो ये जो है चीजें निकल करके सामने आ रही हैं और एक एक करके जो है वो नेता निकल निकल करके जा रहे हैं और उसके बाद में किस तरह से चीजें जो है वो हो रही हैं ये आपके सामने है। और एक चीज इसमें जो है वो ये है कि बीजेपी की तरफ से कोशिश ये थी कि हम जो नुकसान हुआ है,
कर्नाटका में एक पार्टी।
नुकसान जो हुआ है हमें तमिलनाडु के अंदर, उसकी भरपाई कर ली जाए, लेकिन उस नुकसान की भरपाई नहीं होगी। वो इसलिए नहीं होगी कि तमिलनाडु के अंदर जो आपकी कुछ जो है वो पहले से ही आप कोई बहुत फायदे में नहीं थे, तो आप पहले भी वहां पर नील बटे सन्नाटे में थे, अब भी नील बटे सन्नाटे में रहेंगे। और कर्नाटक में जो है वो जेडीएस को साथ ला करके कितना फायदा होगा कितना नुकसान होगा, इसको मैं दो लाइनों में बता देता हूं। वो इसलिए कि कर्नाटक में जो दो बड़े वोट बैंक है, एक वोट बैंक है लिंगायत और दूसरा है वोकालिंगा। लिंगायत जो है बीजेपी के साथ माना जाता रहा, येदियुरप्पा के साथ माना जाता रहा, येदियुरप्पा लिंगायत से आते रहे। और वोकालिंगा जो है वो यहां पर माना जाता रहा कि वोकालिंगा वो समुदाय जो है वो उसमें काफी हद तक जो है वो सेंधमारी है ये जेडीएस की, मुस्लिम वोट जो है वो भी जेडीएस की तरफ चले जाते हैं। लेकिन इस बार का जब विधानसभा चुनाव हुआ, इस बार का जब विधानसभा चुनाव हुआ तो विधानसभा चुनाव के अंदर पूरी तरह से स्थिति साफ हो गई कि ना तो लिंगायत वोट जो है वो बीजेपी को गया, ना जो है वो वोकालिंगा वोट वो बीजेपी की तरफ गया, और ना मुस्लिम वोट जो है वो बीजेपी की तरफ गया। सारा वोट कांग्रेस की तरफ चला गया और वो सारा वोट कांग्रेस की तरफ चला गया, इसीलिए कांग्रेस की वहां पर ऐतिहासिक जीत हुई है। और अब कांग्रेस वहां पर 28 में से 21 का टारगेट लेकर के चल रही है कि 28 सीटें हैं, 28 सीटों में से इस बार 21 सीटें जीतनी हैं। और वहां पर आप मत भूलिए कि सिद्धरामैया हैं वो अपनी जगह पर है, लेकिन सिद्धरामैया के साथ साथ जो है, सिद्धरामैया के साथ साथ वहां पर एक और शख्स है और वो बीजेपी के लिए बहुत परेशानी पैदा कर रहे हैं, डीके शिवकुमार। डीके शिवकुमार और सिद्धरामैया दोनों बड़े चेहरे हैं।
लेकिन जिस तरह से डीके शिवकुमार की जो आक्रामक राजनीति करने की जो स्टाइल है, उससे बीजेपी परेशान है, क्योंकि डीके शिवकुमार एक ऐसे नेता के तौर पर उभर रहे हैं कांग्रेस के अंदर, खास करके संकट मोचक नेता के तौर पर वो उभरते हैं। कहीं पर पार्टी को कोई दिक्कत होती है तो शिवकुमार जो है वो बचाते हैं, कहीं पर बीजेपी का जो दिल्ली नेतृत्व है वो परेशान करता है या एजेंसियां परेशान करती है तो डीके शिवकुमार रिजॉर्ट के अंदर अपने विधायकों को जो है वो काबू में करते हैं, कंट्रोल में करते हैं। गुजरात तक की जो जीत है उसको भी जो है वो डीके शिवकुमार हार को भी जीत में बदल देते हैं। अहमद पटेल साहब जब उनकी सीट फंस गई थी, अब तो अहमद पटेल साहब नहीं रहे, उस वक्त में भी डीके शिवकुमार ने ही गुजरात कांग्रेस के विधायकों को ला करके रिजॉर्ट के अंदर रखा और उसके बाद में आखिरी समय तक अहमद पटेल को जो है वो वहां पर बचा करके रखा और उन आखिरी में जितवा करके भेजा। तो ये सारी चीजें बीजेपी के लिए बड़ी चिंताजनक है। ये सारी चीजें बता रही हैं कि बीजेपी किस हद तक जो है वो फंस गई है। बीजेपी को अब ना केवल जो है वो यहां पर कर्नाटक में खतरा है, बल्कि एक तरह से कहें तो बीजेपी का दक्षिण भारत ही बंद हो चुका है। दक्षिण भारत में बीजेपी का दरवाजा बताया जाता रहा कर्नाटक, और कर्नाटक में ऐसी करारी हार, और उसमें भी बजरंग बली, आपको याद है ना, बजरंग बली को कैसे जो है बजरंग दल पर जो है बैन लगाने की बात वो कांग्रेस ने कही थी, और उस बजरंग दल को बैन को जो है वो नरेंद्र मोदी ने बड़ी चतुराई से बजरंग बली में कन्वर्ट कर दिया था। लेकिन वो चतुराई चली नहीं बजरंग बली के आगे, और बजरंग बली फिर आखिरी में जो है वो डीके, उसके बाद में मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि बजरंग बली ने इनकी नली तोड़ दी, बजरंग बली की जो गदा है वो इनके ऊपर भारी पड़ी, बजरंग बली की गदा इनके ऊपर टूट पड़ी और इनको जो है वो वहां पर हार का सामना करना पड़ा और कांग्रेस की वहां पर जबरदस्त जीत हुई। ये जो है वो फिर उसके बाद में मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, और उसके बाद में बजरंग बली का नाम जो है वो लेना नरेंद्र मोदी ने छोड़ दिया था। वरना जब बजरंग बल के, बजरंग दल के ऊपर जो है वो बैन लगाया तो नरेंद्र मोदी रैलियों की शुरुआत करते थे तो वहां पर बजरंग बली के जयकारे के साथ करते थे। तो कर्नाटक की राजनीति को समझना बहुत बड़ा चैप्टर है, और उस बहुत बड़े चैप्टर में बीजेपी को लग रहा था कि हम जो है वो कहीं ना कहीं जो नुकसान हो रहा है उस नुकसान की भरपाई हम इससे कर सकते हैं, लेकिन लग नहीं रहा कि कोई नुकसान की भरपाई हो पाएगी। उल्टा जो है वो बीजेपी को जबरदस्त यहां पर झटका है, जेडीएस को भी झटका है, और ये सारी चीजें लोगों के बीच में कहीं ना कहीं संदेश पहुंचा रही है कि नेताओं का तो गठबंधन हो गया, लेकिन जो छोटे कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, जो जमीन स्तर पर काम करते हैं, लोगों का वोट निकलवाते हैं, वोटों को, लोगों को घरों से निकाल करके पोलिंग बूथ तक पहुंचाते हैं, वो लोग नाराज हैं और वो लोग इस्तीफा दे रहे हैं और हो सकता है कि वो फिर आगे चल करके कांग्रेस में भी शामिल हो जाएं। तो बहरहाल शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए। और क्या वाकई आपको भी ये लगता है कि बीजेपी अब इतनी कमजोर हो गई है, बीजेपी अब इतनी बदनाम हो गई है कि बीजेपी को अब कोई छूना भी अपने लिए नुकसान समझता है? बीजेपी के साथ खड़े होने में भी लोग अपना नुकसान समझते हैं और ये नुकसान जो है वो जेडीएस को समझ में आ रहा होगा कि कैसे उनके नेताओं के इस्तीफों की यहां पर झड़ी लगी हुई है। ये अपने आप में बहुत कुछ कहता है। कभी कोई मान, एक वक्त था जब कुछ समय पहले ही कि जब बीजेपी के साथ होना मतलब कि चैन की नींद लेना, कि बीजेपी के साथ चले गए हैं तो किसी प्रकार का कोई डर नहीं, कोई खतरा नहीं, कोई एजेंसी नहीं, किसी प्रकार से कोई छापा नहीं, कुछ नहीं, शांति ही शांति। लेकिन अब बीजेपी के साथ जाने का मतलब यह है कि आपकी पार्टी में बगावत हो सकती है। अब बीजेपी के साथ जाने का मतलब यह है कि आप अलग थलग पड़ सकते हैं खुद पार्टी के अंदर। तो बहरहाल बताइए अब 2024 के लिए संकेत क्या है और क्या वाकई इन सब चीजों के देखते हुए कोई ये कह सकता है कि बीजेपी जो पिछली बार 28 में से 25 सीट जीत करके आई थी, क्या इस बार मुमकिन है? या इस बार कांग्रेस पार्टी जो वहां पर दावा कर रही है कि 28 में से 21 सीटें वो जीतेंगे, बताइए आप क्या होगा? और जेडीएस का यहां पर साथ जाना कितना आपको सही लगता है, कितना गलत लगता है, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है घंटे उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। धन्यवाद।